दोस्तों A plus ACADEMY में आपका स्वागत है। मैं हूं धीरज वैष्णव। कल हमने तुलनात्मक यानी कि तुलना के आधारित प्रश्न का सॉल्यूशन किया था। उसके अंदर हमारे एक टाइप के प्रश्न बच गए थे, यानी कि जिसके अंदर नाम पे आधारित हो। हमने पी क्यू आर एस तो ले लिया, ए बी सी डी भी ले लिया। इसके अंदर जैसे किसी के उससे ज़्यादा अंक आए, या अंकिता जो है रानू से लंबी है, छोटी है, या उससे उम्र में ज़्यादा है, ऐसे प्रश्न जो नाम पर आधारित है वो प्रश्न हम इस वाले वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो तीन चार प्रश्न ही करेंगे, वीडियो बहुत शॉर्ट बनेगा, लेकिन उससे आपकी अंडरस्टैंडिंग इतनी बढ़ जाएगी कि आप कोई से भी क्वेश्चन कर सकते हैं आराम से। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन से। तो दोस्तों क्वेश्चन आपके सामने है। ऐसे क्वेश्चन के अंदर एक नई टेक्निक मैं आपको बताऊंगा। इसके अंदर आपको जो बड़ा और छोटा जो लिखा होता है दिमाग खराब करता है बार बार कि सर कहाँ बड़ा लिखे, कहाँ छोटा लिखे, कहाँ ऐसे लेस देन कहाँ ग्रेटर देन लगाए। हमें ऐसा कुछ भी नहीं करना है। आपको सिर्फ एक बड़ा वाला चिन्ह ले रहे हो, सिर्फ बड़ा वाला ही लेना है। अगर ये बोल देंगे उससे छोटा है तो हम उल्टा करके मान लेंगे वो इससे बड़ा है, बस इससे काम चल जाएगा, है ना। देखिए कैसे अटेम्प्ट करते हैं ऐसे क्वेश्चन को। यहां पर लिखा हुआ है अंकिता ममता से बड़ी है। अब हमेशा हमें बड़ा वाला ही लेना है, ये छोटा माने तो हम उल्टा करके उसे बड़ा लिख देंगे। अंकिता ममता से बड़ी है तो ये ममता है, ममता से बड़ी कौन है, ये अंकिता है, ये हो गया। गिरजा ममता से बड़ी है, ठीक है, यहां पे भी बड़ा दे दिया तो ठीक है हम ये लिख देंगे। गिरजा जो है ममता से बड़ी है, तो ममता से बड़ा कौन है, ये ममता मान लीजिए यही ममता है, इससे बड़ी है गिरजा, यानी ममता से बड़ा अंकिता भी है, ममता से जो बड़ी है गिरजा भी है। अब अंकिता और गिरजा में से दोनों कौन बड़ा है ये भी क्लियर नहीं हुआ है, आगे चलते हैं। लेकिन अंकिता से छोटी है, अब ये लेकिन किसके लिए आया है, लेकिन गिरजा के लिए आया। पहला सेकंड पॉइंट मैंने बताया था कल वाले वीडियो के अंदर कि लेकिन किंतु परंतु जो भी हो किसके लिए आता है, सेंटेंस के पहले वाले शब्द के लिए, तो गिरजा के लिए आया। तो गिरजा जो है अंकिता से छोटी है। अब ये गिरजा जो है किससे छोटी है, अंकिता से, तो इसका मतलब अंकिता बड़ी है। मैंने क्या बताया, छोटा शब्द आ गया यहां पर, इसका उल्टा मान लो। अब हमें हर बार ही बड़ा लेना है, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं है। बहुत ही मजेदार कंसेप्ट है देखना भी। अभी उत्तर कैसे आते हैं आप खुद देखना। लेकिन अंकिता से छोटी है, इसका मतलब क्या है, अंकिता बड़ी है गिरजा से, उल्टा तो बड़ा वाला मानेंगे। तो अंकिता बड़ी है, ये अंकिता है बड़ी है गिरजा से। अब देखना इसके अंदर ममता से बड़ी है अंकिता, ममता से बड़ी है गिरजा, और गिरजा से बड़ी अंकिता, यानी ममता और अंकिता है, ममता और अंकिता इनके दोनों के बीच में कौन है, गिरजा है, ठीक है ना। तो ये गिरजा बीच में, यानी कि ममता से बड़ी गिरजा और गिरजा से भी बड़ी अंकिता है, इस प्रकार से, ठीक है। आगे चलते हैं। कृष्णा रानू और ममता से छोटी है, छोटी है, मैंने क्या बताया, एक ही चीज लेनी है, बड़ा, ठीक है। तो कृष्णा रानू और ममता से छोटी है, इसका मतलब क्या है, रानू और ममता कृष्णा से बड़े हैं, बस। तो ये हो गया रानू और ममता किससे, कृष्णा से बड़े हैं, तो ये बड़े हैं किससे, कृष्णा से, क्योंकि हमें ये ग्रेटर देन वाला चिन्ह ही लेना है, बड़े वाला हमेशा, छोटा बोले तो हम उल्टा करके बड़ा मान लेंगे उसे, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, ममता रानू से बड़ी है, ये बड़ा देर का, तो ठीक है हम यही मान लेते हैं, ममता रानू से बड़ी है। अब ममता जो है इस रानू से बड़ी है, इसका मतलब ये ममता यहां नहीं आएगा, रानू यहां आएगा, और रानू से भी बड़ी कौन है, ये बड़ी है, तो ये ममता। काम हो गया। अब इसे अरेंजमेंट कैसे करते हैं, देखिए ममता से बड़ा कौन है? गिरजा। गिरजा से बड़ा अंकिता। और ममता से छोटा कौन है? तो रानू है। तो ये छोटा, यानी कि ये ममता से छोटी कौन है? यहां पर रानू। और रानू से भी और छोटा कौन है? तो कृष्णा है, ये कृष्णा है। हो गया काम हमारा, बस यहां तक ये ऐसे ही करना होता है। अब मुझे बताओ कहीं छोटा माना क्या हमने? मुझे बताओ कहीं लेस देन वाला चिन्ह ऐसे माना क्या? नहीं माना हमने। जहां लेस देन था हमने उसका उल्टा पढ़ के यहां ऐसे कर दिया। ऐसे क्वेश्चन जब ऐसे करेंगे आप तो आपके गलत होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, है ना। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके सही होगा। आपको जो दे रखा है आप उससे क्या मानो, उसका उल्टा मान लो। सबसे पहले सेंटेंस में हमने क्या माना, बड़ा, तो जहां पे भी छोटा है उसका उल्टा करके हम उसे बड़ा मान लेंगे, बस काम खत्म हमारा। ये हो गया हमारे पास, ये इनका अरेंजमेंट हो गया। अब ये बोल रहा है किसकी उम्र गिरजा और रानू के बीच है, तो गिरजा ये है और रानू कहाँ है, ये है, इनके बीच में कौन है, ममता। तो ममता की उम्र है तो यहां लिखेंगे हम ममता, ये ममता यानी कि एम, ममता की उम्र है। देखिए गिरजा और रानू के बीच में ममता, किसकी उम्र ममता और कृष्णा के बीच में, ममता और कृष्णा की उम्र यानी कि रानू आर, तो ये हो जाएगा इसका रानू, है ना, रानू हो जाएगा इसका आर, है ना। कितना सिंपल है, बिल्कुल पांच नंबर फोकट के मिलते हैं ऐसे ही। किसकी उम्र ठीक पांचों के बीच में, तो दो तो इधर है, दो इधर है, तो बीच में कौन है, ममता, तो बस यहां आ जाएगा ममता, ममता की उम्र है। सबसे बड़ा कौन है, तो सबसे बड़ा तो अंकिता है, तो यहां आ जाएगा अंकिता, अंकिता। इसके बाद देखेंगे सबसे युवा कौन है। सबसे युवा का मतलब होता है सबसे छोटा, है ना, युवा का मतलब सबसे छोटा, और सबसे छोटा तो ऑलरेडी सभी को आता है, तो युवा देख के ऐसा मत समझ आना कि सबसे बड़े वाले को युवा बोलेंगे, है ना, सबसे छोटा वाला। अब सबसे छोटा कौन है यहाँ पर, के, तो कृष्णा सबसे युवा है ना, यह आ जाएगा कृष्णा। ठीक है गाइस, तो ये पांच नंबर आपके फ्री में ऐसे मिल सकते हैं, सिर्फ आपको थोड़ी सी मेहनत करनी होती। बहुत ही मजेदार कंसेप्ट है, है ना। फिर से बता रहा हूं, जहां पर भी एक बार आप अगर बड़ा मान लो किसी शब्द को, हमने यहां पर देखिए अंकिता ममता से बड़ी है, तो अब बड़ी है यानी ग्रेटर देन, ये बड़ा वाला चिन्ह मान लिया। अब जब भी छोटा आएगा हम उसे उल्टा करके बड़ा मान लेंगे, बस ये कंसेप्ट आपने लगाना सीख लिया तो कोई सा भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा और आप कहीं फंसेंगे भी नहीं कि इसमें कम हो रहा है, इसमें ज्यादा हो रहा है, अब क्या करूं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है ना गाइस, तो चलते हैं एक और नए क्वेश्चन पर, उसमें भी देखना किस प्रकार से बहुत ही सिंपल तरीके से हम क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं। और हाँ, अगर इसे नोट डाउन करना है तो आप नोट डाउन कर सकते हैं। दोस्तों एक और क्वेश्चन आपके सामने है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए कितना सरल क्वेश्चन है। ये तीन नंबर जो है बिल्कुल फोकट के नंबर थे वहां पर, है ना। आपको छोटे मोटे पॉइंट, मैंने दो ही तो पॉइंट बता रखे हैं यार, आप इजी वे में उसे याद रख सकते हैं, है ना। तो यहाँ देखिए किस तरीके से ऐसे सवाल को अटेम्प्ट किया जाता है। सबसे पहले यहाँ देखेंगे, हमें मैंने क्या बोला, जो बड़ा है सिर्फ बड़ा बड़ा ही लेना है। आप अगर छोटा ले रहे तो छोटा छोटा ही लेना है। तो बड़ा लेंगे सबसे पहले इसमें, यानी कि अंकित सुनील से बड़ा है, तो सुनील से कौन बड़ा है, अंकित बड़ा है, ये अंकित बड़ा है। आगे क्या बोल रहा है, मुरली अंकित से बड़ा है। अब इस अंकित से भी और कौन बड़ा है, मुरली। तो ये हो गया मुरली, मुरली बड़ा है, लेकिन किशन से छोटा है। अब किशन से छोटा कौन है, मुरली के लिए आया। देखो लेकिन किंतु परंतु जो शब्द आगे आगे होता है उसके लिए, तो मुरली के लिए आया। तो मुरली है किशन से छोटा है, इसका मतलब किशन बड़ा है। मैंने क्या बोला, छोटा है, इसका मतलब इस छोटे को किसमें बदलना है, बड़े में। तो किशन से छोटा है, इसका मतलब किशन बड़ा है मुरली से। तो मुरली से और कौन बड़ा है, ये किशन है, ये किशन है, सिंपल सी बात है। आगे बोल रहा है किशन सुनील से बड़ा है, ये किशन जो है सुनील से बड़ा है, सही बात ही तो है, क्योंकि सुनील से बड़ा तो अंकित है, अंकित से बड़ा मुरली, मुरली से बड़ा किशन, बिल्कुल सही है, वैसे ही हो गया है। तो सुनील मुरली से छोटा है, सुनील जो है इस मुरली से छोटा है, सही बात है, क्योंकि मुरली से छोटा अंकित है, अंकित से छोटा सुनील है, ये भी सही वैसे ही हो गया है। तो गंभीर सबसे बड़ा है, अब यानी कि सबसे बड़ा यहां पर कौन है, गंभीर है, सबसे बड़ा गंभीर है, बस काम हो गया हमारा, ये अरेंजमेंट ही हो गया है। ये बस मैंने बताया ना, जब बड़े बड़े लेते तो किस प्रकार से फायदा होता है, ये देख लीजिए आप। सिर्फ विद इन आपको समझाने में भी अगर 30 सेकंड लगे तो सोचिए एक आदमी पर्सनली जब इसे करता है तो कम से कम 7 या 8 सेकंड में ऐसे क्वेश्चन को 100% अटेम्प्ट कर लेता हूँ। अब जो पूछे आप बता सकते हैं इसमें से सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा कौन है भाई, यहाँ पर एस है, ये एस सबसे छोटा है, सिंपल सी बात है। उम्र के अनुसार बीच में कौन है, तो यहाँ दो इधर ये हैं, दो इधर है, तो बीच में तो मुरली है, तो यानी कि इसके अंदर क्या आ जाएगा, एम मुरली आ जाएगा, ठीक है। अंकित और सुनील के बीच कौन है, अंकित और सुनील के बीच कौन है, कोई नहीं, यानी कि कोई नहीं, ये कोई नहीं, ये आंसर इसका। ये एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। अब आप खुद सोचिए 3 नंबर कितने फोकट के हैं यहाँ पर। आपको सिर्फ एक ही अप्रोच लगाना है कि आप बड़ा ले रहे हो तो सिर्फ बड़ा बड़ा ही लीजिए, आपको अगर छोटा दे रखा है तो उसका उल्टा कर दीजिए। जैसे हमें क्या दे रखा था कि यहां पर मुरली किशन से छोटा है, अब हमें बड़ा लेना है यहाँ पर तो उल्टा करेंगे तो किशन से मुरली छोटा है, इसका मतलब क्या है, किशन बड़ा है मुरली से, तो ये किशन है बड़ा है, ये किशन बड़ा है किससे, मुरली से। बस सभी में बड़ा बड़ा ले लिया है। देखिए हम यहाँ देखिए, ये भी बड़े का चिन्ह है, बड़े का चिन्ह है, बड़े का, बस काम खत्म है हमारा। कितना सिंपल क्वेश्चन है गाइस। अगर एक कंसेप्ट समझ में आया तो एक कमेंट जरूर करें, हाँ सर बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है, गजब का कंसेप्ट है। ऐसे क्वेश्चन आप खुद करके देखिए, अपनी जो नोटबुक आपने जहां पे भी कोचिंग कर रखी हो या आपके पास कोई सी बुक हो, उसके अंदर ये तुलनात्मक संबंधी प्रश्न जो है इसे उठा करके देखिए, जो मैंने अप्रोच बता रखा उससे कीजिए, 101% आपके प्रश्न सही होगा। तो गाइस चलते हैं एक और हमारे लास्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों एक और क्वेश्चन आपके सामने है। आप सोच रहे होंगे सर आप कैसे क्वेश्चन लेकर के आते हैं, निबंधात्मक क्वेश्चन, ऐसा लगता है कि सर सामाजिक विज्ञान पढ़ा रहे हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। जब मेरा तो यही मानना होता है कि बच्चे के अंदर अंडरस्टैंडिंग पैदा हो, है ना, सोचने की क्षमता पैदा हो, क्योंकि एक बार अगर आपने सोचना सीख लिया तो हजार क्वेश्चन भी होंगे इजी वे में आप कर पाएंगे। लेकिन वही 5-10 घिसे पीटे क्वेश्चन करा दूंगा, आप भी खुश हो जाएंगे, वह like करके भी चले जाएंगे, लेकिन अपने दिल से पूछेंगे क्या आज दिन तक हमें कभी समझ में आए थे उस प्रकार के क्वेश्चन।
सिर्फ वही क्वेश्चन आएंगे आपको ऊपर ऊपर से, है ना। जब थोड़ा सा चेंज होकर क्वेश्चन आएगा तो आपसे हिलेगा भी नहीं क्वेश्चन। इसलिए ऐसे क्वेश्चन करना जरूरी है, ऐसे क्वेश्चन की आदत हमेशा डालें ताकि कम से कम छोटे मोटे एग्जाम तो आपकी यूं ही बाएं हाथ से ही, बाएं हाथ के खेल से ही निकल जाए, है ना। तो गाइस चलते हैं, ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कैसे करते हैं। अटेम्प्ट करने का तरीका वही है, बड़ा है तो सिर्फ बड़ा बड़ा लेते जाइए, छोटा है उसको भी उल्टा बड़ा कर दीजिए, बस काम खत्म है आपका, ठीक है। यहां पर हम देखेंगे एक परीक्षा में राजू को महेंद्र की तुलना में अधिक अंक प्राप्त हुए, यानी कि राजू भाई साहब है, इनको अधिक अंक प्राप्त है किसकी तुलना में, महेंद्र की तुलना में, लेकिन पुष्कर से अधिक अंक प्राप्त नहीं हुए। अब ये लेकिन आया, लेकिन किसके लिए, जो शुरू शुरू वाला होता है राजू, ये बोल रहा है कि लेकिन पुष्कर से अधिक अंक प्राप्त नहीं हुए, यानी राजू को जो है पुष्कर से अधिक अंक प्राप्त नहीं हुए, इसका मतलब उल्टा क्या है कि पुष्कर को अधिक अंक प्राप्त हुए राजू से, तो ये पुष्कर हो गया, पुष्कर यानी कि पुष्कर को अधिक अंक प्राप्त हुए राजू से। बहुत ही सिंपल है। आगे चलते हैं कि पुष्कर को घनश्याम और कमल से ज्यादा अंक प्राप्त हुए, यहां लिख दो आप, पुष्कर को ज्यादा अंक प्राप्त हुए किससे, घनश्याम और कमल से। बहुत ही सिंपल है। आगे चलते हैं अब, है ना। मैंने ऐसे क्यों लिखा, मैं चाहता था यहाँ ऐसे लिखता, लेकिन मुझे बताओ क्या घनश्याम और कमल का भी आया कि किन दोनों में से किसको ज्यादा प्राप्त नहीं है, तो हम हमें ऐसे ही लिखना है फिर कि घनश्याम और कमल है, इन दोनों में से ज्यादा अंक किसको प्राप्त हुए, पुष्कर को प्राप्त हुए, है ना। अभी इसका पता नहीं हमें कि इन दोनों में से किसके ज्यादा है। आगे चलते हैं अब, ठीक है। अब यहां पर क्या लिखा हुआ है, महेंद्र की तुलना में घनश्याम को कम अंक प्राप्त हुए, तो यह महेंद्र भाई साहब यहां बैठे हैं, इनकी तुलना में कम अंक प्राप्त हुए। अब देखो कम आ गया, मैंने क्या कहा, उल्टे कर दो, महेंद्र की तुलना में घनश्याम को कम अंक प्राप्त हुए, इसका मतलब महेंद्र को ज्यादा अंक प्राप्त हुए, तो महेंद्र को ज्यादा अंक प्राप्त हुए किसकी तुलना में, घनश्याम की तुलना में। बहुत ही सिंपल है। आगे चलते हैं, लेकिन समूह में उसके अंक सबसे कम नहीं है। आह कितना मजेदार है, सबसे कम नहीं है अंक, इसका मतलब ये कमल बाबू जो है ये पढ़ते नहीं है, इनके जो है अंक सबसे कम है, क्योंकि बचे हुए तो ये भाई साहब एक ही है ना, तो यानी कि इनसे कमल यानी घनश्याम के ज्यादा है किससे, कमल से, तभी तो ये सबसे लास्ट में नहीं है। साहब बोल रहा है कि अंक सबसे कम नहीं है घनश्याम के, इसका मतलब सबसे कम किसके हैं, बचा हुआ तो कमलेश जी तो है, तो कमलेश के है। तो बस ये हमारा अप्रोच यानी कि पूरा हमारा जो कंसेप्ट था उससे काम हो गया। मुझे बताओ इसमें कोई समस्या है? इतना बड़ा क्वेश्चन है, विद इन आप 10 सेकंड के अंदर से सोल्व कर सकते हैं। ये मेरा खुद का निजी अनुभव है, इसलिए मैं आपके साथ साझा कर रहा हूं, वरना फालतू का ज्ञान मैं किसी को नहीं देता हूं, ना खुद ग्रहण करता हूं। यहां तक भरा हुआ है, है ना, फालतू ज्ञान की जरूरत नहीं है, और मैं चाहता हूं कि तुम्हारा भी टाइम वेस्ट ना हो, तुम खुद अच्छी चीज सीख करके जाओ यहां से, ठीक है। आगे चलते इसमें, अब जो भी आपसे पूछे इसमें आप कर सकते हैं। इसके अंदर आरोही क्रम में दूसरे स्थान पर कौन है, है ना, सॉरी अवरोही क्रम में। अब अवरोही क्रम का मतलब क्या होता है, घटते क्रम में, है ना। आरोही अवरोही में अगर आपको कंफ्यूजन है तो मैं आपको एक चीज बताता हूं आज, है ना, यहां लिख देते हैं, आज के बाद कभी नहीं भूलोगे आप। अवरोही और यहां है आरोही, अवरोही के अंदर कितने अक्षर है? एक थोड़ी थोड़ी लाइट की समस्या है यार, इसीलिए है ना। यहां पर देखिए अवरोही, अब अवरोही के अंदर आप शब्द देखिए एक दो तीन चार, टोटल कितने हैं? चार। आरोही के अंदर एक दो तीन, तीन शब्द है। तो इसका मतलब क्या है, सबसे ज्यादा किसमें है? इसमें है अवरोही में, तो सबसे कम कर दीजिए ना, एक कम कर दीजिए, चार से ले आइए आप तीन पर, और इसके अंदर तीन है, तीन से आप ले जाइए इसको, है ना, ऊपर ले जाते हैं हम, तीन से इसको ऊपर की ओर ले जाते हैं हम चार पर। यानी कि इसको क्या करना है, तीन और चार, हमें पता है कि अवरोही के अंदर चार होते हैं, आरोही के अंदर कितने होते हैं, तीन होते हैं। तो अब चार है, चार से अब चार ज्यादा है, है ना, तीन की तुलना में चार ज्यादा है, चार से एक कम कर दो, तो कम करेंगे इसका मतलब क्या है, घटता हुआ क्रम, घटता हुआ क्रम जो होता है अवरोही होता है। और यहाँ तीन है, पहले से ही छोटा है तीन अंक, चार की तुलना में तीन छोटा है, तो इसको बढ़ा दो, तीन से क्या हो गया चार, तो इसका मतलब बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या है, ये बढ़ता हुआ क्रम, आरोही क्रम, है ना गाइस। आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे इसे, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि अंकों में अवरोही क्रम में दूसरे स्थान पर कौन है? अवरोही का मतलब चार अक्षर है, चार यानी कि चार से अब क्या है, ज्यादा है तो ज्यादा से कम कर दो ना, यहाँ कम थे तो हमने ज्यादा कर दिया, यहाँ ज्यादा है तो कम कर दो, तो यानी कि कम होता हुआ क्रम, तो इससे कम ये, इससे कम ये, इससे फिर ये, ये, इस प्रकार से, तो सबसे ज्यादा ये, इससे कम कौन है, ये आर, दूसरे नंबर की बात कर रहा है दूसरे स्थान पर, तो ये आर है, इसका मतलब आर पर कौन था, राजू, है ना, ये राजू, आर का मतलब राजू, तो ये राजू आपका जो है यहाँ पर आंसर है। तो गाइस प्लीज मुझे बताना कि ये क्वेश्चन जो आपको ऐसे निबंधात्मक सामाजिक विज्ञान वाले क्वेश्चन लग रहे थे, ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे हैं। ये जो अप्रोच है यहाँ पर सिर्फ बड़ा बड़ा ही लेना है हमें, जो छोटा है उसको उल्टा करके बड़ा लिखना है। तो गाइस सच में दिल से बताना कि ये आइडिया आपको कैसा लगा, ये ट्रिक आपको कैसे लगी है, ये कंसेप्ट आपको कैसा लगा है। और अगर अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आप याद करके ही जाना। हो सकता है एग्जाम में जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन कराया पांच ऐसे क्वेश्चन आ जाए, ठीक है ना। फिर से लाइट गई।